हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, बहुत अच्छे होंगे। और आज फिर से मैं नए नए ट्रिक और नए नए हैक के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हूँ।
देख देखिएगा ना कितना चमकीला।
तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे अगला टिप्स मेरा ये है दोस्तों, देखिए इस तरीके का टब कर लेकर जिससे हम कपड़ा धोते हैं, नहाते हैं, मग को लेकर। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि पानी का छींटा पड़ के और कैसा हो जाता है, उजला उजला सा दाग सा हो, हो जाता है कपड़े धोने वाला हमारा टब जो होता है, गमला बोलिए या टब बोलिए। तो इसको आज हम बहुत ही एक ईजिली तरीके से साफ़ करके आप लोगों को दिखाएंगे दोस्तों, और बहुत ही आसानी से साफ़ करके दिखाएंगे। तो इसके लिए हम हार्पिक ले लिए हैं यहाँ पे, और हार्पिक से हम बहुत ही ईजिली साफ़ करके दिखाएंगे। तो हार्पिक यहाँ पे हम गमले में डाल ले रहे हैं, और उसके बाद हार्पिक को ज़्यादा नहीं डालना है मात्रा में, थोड़ा सा ही मात्रा में डालना है। और इसके लिए हम हाथों में पहनेंगे ग्लव्स। तो अगर दोस्तों ग्लव्स हमारे हाथों में नहीं है तो हम अपने घर में, हमारे घर में तो प्लास्टिक तो आते ही रहते हैं, तो प्लास्टिक रहते हैं तो हम प्लास्टिक को ही पहन लेंगे, ग्लव्स बना लेंगे। और उसके बाद हम हार्पिक से काम करेंगे, क्योंकि दोस्तों हार्पिक में जानते हैं कि एसिड वगैरह होता है, तो इसीलिए हम देखिए यहाँ पे हम पहन लिए हैं हाथों में प्लास्टिक और ले लिए हैं जूना, और इसकी मदद से हम पूरे गमले को सफाई करेंगे। और देख सकते हैं कितना वाइट वाइट उजला उजला सा पानी का लगार लगा हुआ है। तो इसे हम तुरंत चमका कर आप लोगों को दिखाते हैं, जैसे में हमारे मग वगैरह होते हैं नहाने वाले वे सब। तो ये देखिए दोस्तों, बस तुरंत चुटकियों में ये साफ़ हो जाते हैं, बहुत ही चमकीला बन जाते हैं हार्पिक से। तो दोस्तों आप लोग एक बार ज़रूर यूज कीजिएगा हार्पिक से अपने जो बाथरूम के रखे हुए जो रहते हैं टब वगैरह, मग वगैरह, उसे साफ़ कीजिए, चमकाइए, ताकि एकदम लगता है ना जैसा कि नया हो गया। और अपना बचत कीजिए दोस्तों, खुद अपना बचत कीजिए। तो चलिए दोस्तों अगला टिप्स मेरा है, देखिए अब गैस की बचत को लेकर, जैसा कि हम तावे पे एक रोटी सेकते हैं उसके जगह हम दो रोटी भी सेक सकते हैं, दो रोटी भी बना सकते हैं। तो आप लोगों के साथ हम आज शेयर करने वाले हैं दो रोटी बनाकर। तो यहाँ पे दो रोटियाँ हम बेल लिए हैं और तावे को हम गरम कर लिए हैं और दो रोटी को हम डाल दिए तावे पे। और देखिए किस तरीके से उलट पलट कर और एक बार में ही दो रोटी पका लेना है दोस्तों, ताकि इससे है, होता है क्या ना कि हमारा जो है गैस का बचत होगा, अपना ही प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे दो रोटी हमारी सेका रही है दोस्तों। तो इस ट्रिक को प्लीज़ आप लोग ज़रूर देखिए और ज़रूर कीजिए दोस्तों, आप लोग का बहुत ही मदद होगा, हेल्प होगा। तो यहाँ पे देखिए दो रोटी हमारी सिक गई है एक बार में। तो है ना यूज़फुल ट्रिक्स दोस्तों, बताइएगा कैसा लगा ये वाला मेरा टिप्स। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
तो दोस्तों दोनों रोटी हमारी देखिए एक बार में ही बन गई है फूली फूली रोटी। तो दोस्तों चलिए अगले टिप्स पे बढ़ते हैं। तो अगला टिप्स मेरा ये देखिए, इस तरीके का रोटी पकाते हैं तो तावे को लेकर है, जैसा कि तावा हमारा जला, जल जाता है, कभी-कभी रोटियां जो है जल जाती है, तो इसके लिए देखिए पूरा दाग दाग सा हो जाता है। तो हम तो अक्सर स्क्रबर से, जूना से साफ़ करते हैं दोस्तों। तो आज हम स्क्रबर जूना से साफ़ नहीं करेंगे, खाली मेडिसिन का जो पत्ता होता है उससे हम आप लोगों को चमका कर तावे को दिखाएंगे। लोहे के तावा अगर इससे आप लोगों को छुड़ाना है, जो जैसा कि जल ज़्यादा जला हुआ कोई तावे में लगा हुआ है, रोटी का जला हुआ, तो इससे आप लोग साफ़ करके एक बार देखिए दोस्तों, एकदम चमकीला बना देगा और बहुत ही बढ़िया लगेगा तावा को देखने में। तो देखिए हम साफ़ कर लेते हैं, साफ़ करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, फुल वॉच कीजिएगा, बहुत ही useful tips है, प्लीज़ स्किप नहीं कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए हमारा तावा भी मंज कर रेडी हो गया। देखिए कितना वाइट वाइट और साफ़ लग रहा है तावे को। और इसे हम कोई जूना वगैरह से नहीं साफ़ किए हैं, सिर्फ मेडिसिन के पत्तों से साफ़ किए हैं दोस्तों, जो खाली पत्ता पड़ा रहता है। तो अगला टिप्स मेरा ये है दोस्तों यूज़फुल, कि हमारे शरीर में गैस वगैरह, जैसे कि गैस गैस्ट्रोलॉजी तो हर कोई को होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है। तो इसके लिए हम एक ट्रिक लेकर आए हैं दोस्तों। ये दादी परदादी का ये नुस्खा है। जैसा कि कहा जाता है कि अगर शरीर में कोई अंग में गैस है दोस्तों, तो उसके लिए ये हमारे जो हाथ है, ये लेफ्ट हाथ में जो उंगली है, कानी उंगली, उसके अंग को जैसे कि दबाने से कुछ चीज़ से, तो यहाँ पे हम कलम से दबा रहे हैं, तो ऐसा माना जाता है, कहते हैं लोग कि जैसे कि कोई अंग दबाने से गैस हमारा ठीक हो जाता है। तो I hope कि दोस्तों आज का मेरा useful tips पसंद आया हो। पसंद आया हो तो वीडियो के एक लाइक किए बिना नहीं जाइएगा। पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल पे। इसी तरीके से हम हर useful tips.